हलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने ही चैनल फेंटेसी एक्सपर्ट में सिरी लंका वर से बंगला देश के बीच ये एसी एक अपका सूपर फोर का सिकेंड मैच है और इस मैच में डिरेक्ट ग्रान लिग की टीम कॉंबिनेशन बनाने वाले हैं और हर एक टीम कॉंबिने अपका मैच खेला गया है जहां पे पेसर को ज़्यादा मदद मिलती थी और रण भी अच्छे खासे बन जाते थे जबकि ये मैच प्रेमदसा अस्टेडियम कुलंबो में मैच होने वाला है और यहां पे स्पीनर को ज़्यादा हिल्प रहता है स्पीनर को ही सबसे का सीन क्लियर कर दूँगा कि क्या रिसेंट पर्फोर्मेंस है क्या वेन्यों पर्फोर्मेंस है और ग्रैंड लिग के बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन के आपसन के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप ग्रैंड लिग की टीम को रैंक करा सकते हो साथ में इसमॉ आइकन को दबा देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालू तो आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहे जो सबसे इंपोर्टेंट होता है मेरा टेलिग्राम जोइन करना जहां टॉस्ट के बाद कोई भी न्यूज अपडेट आते हैं वो बताये जाता है साथ में ग्रांड लिग आपको टेलिग्राम पे ही मिलती है तो टेलिग्राम जरूर से जोइन कर लेना वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पीछ रिपोर्ट की ही बात कर लेते हैं प्रेम दसाय स्टेडियम कुलंबो में मैंच होने वाला है और ये ग्रांड बैलेंस है यहां पे एबरेज स्क हैं और कितने विकेट गिरते हैं जबकि यहां पे हाइ स्कॉर की बात करें तो 375 का है जो कि इंडिया का ही है जबकि लो इसकॉर 86 पर पुरी टीम भी एलाट हो चुके है जोकी नीदर लेंड की टीम जबकि ऑलावर इस गरांड की मैच की बात करें तो 119 मैच खेले गए हैं जिसमें 1st बैटिंग करने वाले 75 और 2nd बैटिंग करने वाले 54 मैच को विन किये हैं अभी recent के हिसाब से जो टीम पहले बैटिंग करते हैं वो अच्छा खासा रन बना जाते हैं जबकि scoring pattern की बात करें तो यहां पे below 211 बार हुए हैं जो की 51 बार है जबकि उसके बाद 36 बार 200-300 तो मतलब ठीट ठाक रन बन जाते हैं इस ground के recent के कुछ मैच की बात करें तो पिछले महीने मैच खिला गया है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के भी पाकिस्तान पहले बैटिंग करके 268 रन मारे थे 8 विकेट पर अफगानिस्तान चेस करने में 200 रन ही बना पाए और पूरी टीम ओल आउट हो गये यहां पे विकेट जो मिला था पेसर को पहले एनिंग में 5 विकेट, सिकेंड में 4 विकेट जबकि स्पीनर को पहले एनिंग में 2 विकेट और सिकेंड एनिंग में 6 विकेट मिला था जबकि उससे पहले 2022 में मैच हुआ था जून में स्री लंका और अस्ट्रेलिया के बीच स्री लंका पहले बैटिंग करके 258 रन मारे थे 10 विकेट पर अस्ट्रेलिया चेस करने में 254 रन बना पाए थे जबकि उससे पहले एक और मैच हुआ है 2022 में जून में अस्ट्रेलिया और स्री लंका के बीच तो यहां पे अस्ट्रेलिया पहले बैटिंग किये थे 291 रन मारे थे 6 विकेट पर जबकि स्री लंका चेस करने में 292 मार दिये थे 4 विकेट पर यहां पे भी पेजर को पहले इनिंग में 1 विकेट सिकेट में 3 विकेट जबकि स्पीनर को पहले इनिंग में 5 विकेट और सिकेट में 1 विकेट मिला था जबकि उससे पहले 2021 में साउथ अफरीका के बीच मैच हुआ था स्री लंका के हेलाब यहां पे South Africa पहले बैटिंग करके 283 run मारे थे 6 wicket पर Sri Lanka chase करने में पुरी team all out हो गए थे 157 run ही बना पाए थे यहां पे भी Pacer को पहले इनिंग में 4 wicket और second में 4 wicket जबके Spinner को पहले इनिंग में 2 wicket और second में 6 wicket मिला था तो यहाँ पे आप जेनरली देखोगे कि जितने भी टीम सिकेंड में बॉलिंग कराते हैं तो वहाँ पे स्पीनर को कुछ ज़्यादा है ही help मिलता है तो इसलिए सिकेंड में बॉलिंग कराने वाले ज़्यादा important रहेंगे स्पीनर इन दोनों के भी टोटल 8-8 की बात करें तो वैसे तो टोटल 52 मैच खेले गए हैं जिसमें 41 मैच को सिरिलंका विन किये हैं और बंगलादेश शिरिफ 9 मैच को विन किये हैं दो मैच का नोडी जल्ट रहा है लेकिन लास्ट के 5 मैच की बात करें तो 11 मैच खेले गए हैं जिसमे 7 match स्रिलंका विन पिये हैं और 4 match को बंगला देश विन किये हैं और dont में जो इन दोनों का हाल है तो other team की आप इच्छा भी देखा जाए तो लगतार स्रिलंका एक भी लाश्ट के 5 match में एक भी match को loss नहीं किये हैं जबकि बंगला देश का आप मैच विन भी किये हैं, रिसेंट का जो इन दोनों टीम का रिकॉर्ड देखोगे, तो ये ACA कप का रिकॉर्ड है, जिसमें पहले बैटिंग करके बंगलादेश 164 रन मारे थे, पूरे टीम all out हो गये, जबकि स्री लंका चेस करने में 5 विकेट गवा कर मैच को जीत लिये थे, जिसमें स्री लंका मैच लॉस कर गये थे, जिसमें 9 विकेट गिर गया थे, 141 ही रन बना पाए थे, उससे पहले भी देखोगे तो बंगलादेश विन किये थे, जिसमें स्री लंका लॉस किये थे, यहां पर पूरी टीम all out हो गये थे, 224 पे बंगलादेश पहले बैटिंग करके 257 रन मारे थे, 6 विकेट पर, तो लास्ट के जो 5 मैच खेले गये हैं, जिसमें 3 मैच को स्री लंका विन किये हैं, और 2 मैच को बंगलादेश विन किये हैं, वैसे बंगलादेश के भी कई सारे प्लेयर कंसिस्टेंट है, तो उनके प्लेयर का भी परफॉर्म देखना ज जो कि right hander bestman है ओफ break balling करते हैं सनाका है right hander bestman है और medium pace balling करते हैं well age है जो कि left hander bestman है और orthodox balling करते हैं अगले player थिकसाना है जो कि right hander off break balling करते हैं रजीथा है right hander medium pace balling करते हैं अगले player पतिराना है right hander medium pace balling करते हैं तो ये इनके play 11 है तो ये स्री लंका के possible playing 11 है जबकि इसके टीम से किस-किस प्लेयर को लेना है तो इसके लिए इनके सारे प्लेयर का रिसेंट प्रफॉर्म देखेंगे तो पतुनी संका है ओपनिंग करते हैं टीम की तरफ से जबकि काफी गजब के प्लेयर है पिछले मैच में भी 41 रन मारे हैं उससे पहले 14-23-104-101-0 तो बीच-बीच में एक बड़ा स्कोर खड़ा करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन तभी बनाना जब इनकी टीम पहले बैटिंग करें सिकेंड में उतना जादा सेफ नहीं रहते हैं आप एज़े प्लेयर ट्राइ कर सकते हो पहले एनिंग में जब भी बैटिंग करते हैं तो ज़्यादा उमीद रहती है इनके परफॉर्म आने की जबकि ये करू नारतने हैं ये एक एबरेज प्लेयर हैं लेकिन कंसिस्टेंट है अब देख रहे हो कि 32 रन पिछले मैच में मारे हैं तो ठीक ठाक प्लेयर है और लगातार परफॉर्म कर रहा है तो ट्राइ आप कर सकते हैं कुसाल मेंडिस है विकेट कीपर में है पिछले मैच में बिरानवे रन मारे थे उससे पहले 5, 43, 34, 25, 10 तो लाश्ट वाला छोड़ दिया जया तो उससे पहले पूरा एबरेजी था वैसे एक बरे प्लेयर है और बराए स्कोर कभी भी करते हैं जिस तरह से पिछले मैच में किये हैं जबकि अगले प्लेयर समाविक रमा है ये एक फ्लॉप प्लियर है एक मैच में सिर्फ 24 रन मारे है उससे पहले जितने भी मैच है सारे मैच में फ्लॉप है असलंका है ये भी एक कंसिस्टेंट प्लियर है जो की लगतार परफॉर्म कर रहे है पिछले मैच में 36, 62, 36, 2 तो ठीक है आप जरूर ट्राइ कर सकते हो जबकि डीडी सिलवा है पिछले मैच में 14 रन 2 विकेट उससे पहले 2 रन 1 विकेट उससे पहले 1 विकेट उससे पहले 4 रन 0 विकेट उससे पहले 94 रन भी मारे है तो वैसे इनको जब भी बैटिंग मिलती है तो बैटिंग से भी पॉइंट देते हैं जबकि बॉलिंग कंडिशन रहता है और ब्रेक बॉलर है तो वो टीम में बता दूँगा जबकि अगले प्लेयर सनाका है इनका देखोगे पिछले मैच में इनको विकेट नहीं मिला था उससे पहले 14 रन एक विकेट एक विकेट एक विकेट पांच रन एक विकेट तो ये एक कंसिस्टेंट प्लेयर है जो कि लगतार विकेट मिल जाता है अगले प्लेयर वालेज है जो कि पिछले match में 33 run मारे थे, उससे पहले 1 wicket, 3 run, 0 wicket, 32 run, 31 run, तो wicket उतना जादा नहीं मिला है, लेकिन पिछले match में इनको 2 wicket भी मिला था, 32 run, 2 wicket, तो ठीक ठाक player हैं, आप जरूर try कर सकते हैं, जबकि अगले player ठीक साना है, पिछले match में 28 run मारे थे, एक wicket मिला था, उससे पहले 2 wicket, उससे पहले 13 run, 4 wicket, 4 wicket, 4 wicket, तो अभी जो कई सारे match खेरे हैं, उसमें wicket ज़्यादा मिलने की संभावना नहीं थी, इस spinner को, जबकि इस ground पे जिस तरह से इनका perform है, 4-4 wicket निकाल लेते हैं, तो इस match में आप captain बना सकते हो, क्योंकि off break ballन हैं, और बहुत सारे left under bestman हैं, जो की बंगलादेश की तरफ से, तो इनको thought में wicket मिल सकता है, आप जरूर captain wise captain grand league में try कर सकते हो, अगले player रजीता है, जिसको मैंने पिछले match में trump card खिलाडी बनाया था, जिनका selection काफी low था, पिछले match में 4 wicket निकाले थे, उससे पहले भी आप देख रहे हो कि एक average player है, एक-एक wicket निकालते आ रहे हैं, एक wicket का आप उमीद कर सकते हो, अगले player पतिराना है, पिछले match में भी एक wicket निकाला है, उससे पहले 4 wicket, 0 wicket, 1 wicket, 2 wicket, 1 wicket, तो consistent है, safe player हो जाते हैं, इनकी तरफ से अगर आप 6 player को pick करना चाहें, तो फिर से मैं bowling section सही थिक साना को पहला number रखूँगा, उसके बाद पतिराना को try कर सकते हो, मैं वैलेज को भी try करने वाला हूँ, अगले player DD सिलभा को रखूँगा, तो ये 4 player हो गए, बैटिंग section से आप निसंका और कुसाल मेंडिस ये 2 player को try कर सकते हो, क्यूंकि इस ground पे सबसी अच्छा perform कुसाल मेंडिस का है, और bowling section में थिक साना का है, तो आप इन दोनों को captain wise captain कर सकते हो, जबकि इसका condition बताऊँगा, और लगभग आप देख लिए हो सारे player का recent perform, बंगलादेश के possible playing 11 की बात करें, तो वैसे लिटनदास के साथ मेहदी हसन मिराज ही opening करने वाले हैं, फिर मुहमद नैन first down batting करने आ जाएंगे, और मेहदी हसन और ओलाउंडर है, off break balling करते हैं, काफी गजब के balling करते हैं, और ये batting भी अच्छा कर लेते हैं, तो दोनों ठीक ठाक player है, जबकि मुहमद नैन का कुछ खास आ नहीं रहा है, अगले player साकीबुल हसन है, हरी दुआए हैं, मुहमद रहीम है, समीम हुसैन है, अफीफ हुसैन है, तसकीन हमद है, सैफुल इसलाम है, और हमाद महमूद है, तो ये इनके playing level है, अब इनकी तरफ से किस-किस player को लेना है, तो हम लोग देख लेते हैं, इनके player का recent perform, तो मुहमद नैन का देख रहो है, पिछले match में 28 run मारे थे, उससे पहले 16, 0, 9, 1, तो flop player है, कुछ भी नहीं ठीक ठाक है, आप drop कर सकते हो, महदी हसन मिराज है, पिछले match में 112 run मारे थे, और 1 wicket भी मिला था, उससे प अंदास है, विकेट कीपर में, वैसे इस स्रीज में पहला match अभी जो हो रहा है, पाकिस्तान के खिलाब, तो उस match में flop हो गया है, जबकि उससे पहले भी कुछ ठीक नहीं है, लेकिन बड़े player है, एक बड़े score भी खारा करते हैं, तो आप try कर सकते हो, साकीबुल हसन है, पि 20 run, 22 run, 16 run, 51 run, 13 run, तो इनका यही perform भी रहता है, 20-25 के ही आसपास मारते हैं, एक match में 51 मारे हैं, जबकि अगले player विकेट कीपर में मुहमद रहीम हैं, और लिटनदास ओपनिंग करेंगे, तो लिटनदास ही विकेट कीपर होने वाले हैं, तो फिर इनसे विकेट का उमीद मत करना, वैसे recent में ठीक ठाक perform कर रहे हैं, 45-29-25, तो आप try कर सकते हो, समीम हुसेन है, ये भी ठीक ठाक player है, वैसे average है, अगले player अफीफ हुसेन है, वैसे ये allounder है, लेकिन बैटिंग काफी down रहता है, और balling अभी फिलहाल कर नहीं रहे हैं, और ये भी off break baller है, तो मेहदी हस अल्रेडी है, तो मेहदी हसन ही balling करेंगे, और recent में form baby है, तो इनको balling मिलने की संभावना कम रहेगी, लेकिन अगर मेहदी हसन को target किया जाता है, तो फिर अफीफ हुसेन से भी balling करते हुए दिख सकते हो, अगले player तसकीन हमद है, पिछले match में 4 wicket, 1 wicket, 2 wicket, 1 wicket, 3 wicket, जब पहले 2 wicket, 0 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 1 wicket, तो ये भी काफी गजब के player हैं, वैसे स्रीलंका का देखा जाए, तो दोनों team एक दूसरे के कम player में हैं, तो आप try जरूर कर लेना, अब इनकी तरफ से आप 5 player को लेना चाहें, तो सबसे पहले जो option होंगे, वो साकीबुल हसन, अगले player म अब मैं man point पे आ गया हूँ, सबसे पहले trump card खिलारी की बात करूँगा, जिसमें करू नारतने को रखा हूँ, भाई consistent player है, 30-35 run तो मार ही देते हैं, जितना भी record दिखाया हूँ, अगर उससे ज़्यादा run बनाते हैं, तो और भी best रहेंगे, बहुत सारे लोग drop करेंगे, क् यह भी off break baller है, जबकि इनकी तरफ already महदी हसन मिराज off break baller है, जो की opening batting भी कर रहे हैं, तो सबसे ज़्यादा safe option महदी हसन ही है, और लोग इनको ही try करेंगे, वैसे विकेट भी consistent मिल भी रहा है, लेकिन होगा क्या, कि इनको विकेट लगातार मिल दा है, तो स्री लंका का best man इनको target करेंगे, विकेट बचाएंगे इनके ओभर में, तो अगर इनको 2-4-5 ओभर फेकने के बाद विकेट नहीं मिलता है, तो फिर अफीफ हुसेन है, जिनको balling कराने की संभावना बर जाएगी, और इनको बीच में balling try किया जा सकता है, क्योंकि स्री लंका की तरफ से भ बैटिंग काफी डाउन है, खासकर बंगलादेस पहले बैटिंग करेंगे, तो आप बिंदास try कर सकते हो, बैटिंग से आपको point देंगे, जबकि balling करते हैं, तो एक बड़ा point भी देने वाले हैं, तो फिलहाल में रखा हूँ, मैं toss के बाद देखूंगा, पीछ दो ऐसे player हैं, जिनको इस ground पे सबसे ज़्यादा विकेट मिला है, तो इस safe player है, इनका selection काफी ज़्यादा है, हो सकता है, अगर इनका घटे selection percentage, तो ऐसे safe full islam को रखा हूँ, safe full islam का इस match में फिर से perform आने वाला है, तो ये सारे player trump card है, जो कि grand league में आप try कर सकते हो, जबकि small league क safe player की बात करे, या fixed player की बात करे, इनमें जितने भी player हैं, सारे के सारे safe हैं, इनमें किसी भी player को आप drop नहीं कर सकते हैं, small league में, अगर करोगे तो आपका loss लग सकता है, अब बाकी player जो इनमें add करना है, तो उसमें toss important हो जाएगा, और भी कई सारे logic लगेंगे, तो वो मैं team प साकीबुल हसन, जबकि ठिकसाना को मैं common player रखा हूँ, यहाँ पर पतिराना को भी try किया हूँ, सैफल इसलाम के साथ तसकीन हमद है, captain wise captain की बात करे, तो अगर सिरिलंका अब second में balling कराते हैं, वैसे second में balling कराएंगे, तो लोग ठिकसाना को कभी भी captain wise captain नहीं बनाएंगे, मैं suggest करूँगा, कि second में balling कराते हैं, तो अब ठिकसाना को captain wise captain कर सकते हैं, क्योंकि recent का कई सारे match का record दिखाया हूँ, जिसमें second inning में spinner को ज़्यादा help रहता है, और बंगलादेश की तरफ से कई सारे left hander हैं, तो ठिकसाना को wicket मिलेंगे, वैसे safe सबसे ज़्यादा captain wise captain के option सा साकिबूल हसन रहेंगे, और आप wise captain अगर safe जाना चाहें, तो कुसाल मेंडिस के साथ जा सकते हैं, डीडी सिल्वा के साथ जा सकते हैं, या आप महदी हसन मिराज को भी बना सकते हैं, तो फिलहाल आप साकिबूल हसन को captain और महदी हसन को मिराज को wise captain बना कर, आप small league की team join कर स कि संभाबना कम हो जाएंगे क्योंकि लीटंदास ही विकेट की प्रिंग करने वाले हैं जबकि कुसालमेंडेस का रिसेंट परफॉर्म अगर लास्ट वाला मैच छोर दिया जाए तो एक एबरेज ही है कुछ बड़ा स्कोर नहीं आ रहा था वैसे ही बरे प्लेयर हैं कभी भी बड़ा स्कोर कर सकते हैं लेकिन इनका रिसेंट जो इस वैनियू में बहुत ही गजब का परफॉर्म है पचास का एबरेज स्कोर है तो फिलहाल मैं दोनों टीम में रखा हूँ बाकि मैं कई सारी ग्रैली की टीम कंबिनेशन बनाने वाला हूँ यहाँ पे हरी दुआई को म पतुन निसंका और करुनाडत ने दोनों बरे प्लेयर पे रिस्क लिया हूँ तो यह एक रिस्की टीम है और इसमें रजीता सैफुल इसलाम और वैलेज तो यह तीन चार प्लेयर हैं जो की रिस्की है जबकि इस टीम में बात करे तो पतिराना को वाइस कैप्टन बनाया आप बनाओगे बालिंग सेक्षन में तो आपकी टीम यूनिक बनेगी क्यूंकि जिस तरह से मैच हो रहा है तो लोग बालिंग को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं जबकि इस गराउंट पे स्पीनर को ज्यादा विकेट मिलता है खासकर सिकेंड में स्रीलंका बालिंग कराते हैं तो उस कंडिशन में कोई भी बॉलर को सिकेंड इनिंग के बॉलर को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करेंगे लेकिन आप बनाते हो तो आपका कैप्टन वाइस कैप्टन यूनिक हो जाएगा तो फिलहाल इस टीम में थिक साना को वाइस कैप्टन बना रहा हूं और यहां आप कुसालमेंडिस या रहीम दोनों में से कोई एक कैप्टन बना सकते हैं जब कि इस टीम में अल्लेडी पतिराना को बनाया हूँ और आप एक आग चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं बाकि फाइनल टीम में आपको टेलिग्राम पे दूँगा तो टेलिग्राम मेरा जरूर जोएन कर लेना वीडियो को लाइक और कमेंट कर देना ओके थैंक यू